दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अपने रिमोवेबल डिस्क या पिन राइब के आइकन में अपना फोटो या अपने कमपनी का लोगो कैसे सेट कर सकते हैं तो आएए स्टार्ट करते हैं यहां आप देख सकते हैं पेन राइब में मैंने अल्रेड़ी अपना फोटो लगा रखा है चलिए पेन राइब को फोर्मेट कर देते हैं ताकि या आइकन रिमोव हो जाए और फिर से मैं स्टेप बाइ स्टेप बता रहा हूँ बस आप फोलो करें यहां पे मैंने एक फोल्डर में दो इमेज रखा है जिसे आइकन के रूप में यूज करेंगे लेकिन याद रखें जो भी फोटो या लोगो सेट करना हो उसे बीएमपी फोर्मेट में जरूर कर लें यह फोटो बीटमेप में है जिसका एकस्टेंशन बीएमपी ही होता है इसे आल्रेडी मैंने बीएमपी में करके रखा है यह लोगो बीएमपी में सेट नहीं है इसलिए इसे बीएमपी में पहले चेंग कर लेते हैं चले इस फाइल का नाम भी रखते हैं अब देख सकते हैं यह बीएमपी में कंवर्ट हो गया है इसके बाद एक फोल्डर बनाएए और उसके अंदर उस फोटो या आइकन को रखें जिसे पेंड्राइब की आइकन में चेंग करना है उसके बाद एक टेक्स्ट फाइल लें और उसे अपन करें और टांप करें और ताइप करें उपन इसकाइर ब्रैकेट इसके बाद ओ टो रण और फिर ग्लोज स्काइर ब्रैकेट फिर नीचे लिखें आइकन इकवल टू एड डॉट्ट अट्वीएमपी यहाँ a.vmp इसलिए लिखा जा रहा है क्योंकि जिस फोटो को सेट करना है वो यह नाम से सेव है अब फाइनली इसे सेवेज करें और फाइल नेम पे autorun.inf टाइप करके सेव करें इसके बाद पहले के टेक्स्ट फाइल को डिल्ट कर दें अब इन दोनों फाइल्स को कोपी करें और pen drive ओपन करके उस पर पेस्ट कर दें अब pen drive को eject करें और फिर लगाएं दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ pen drive के आइकन अब फोटो में चेंज हो गई है आईए अब इस लोगो को भी ट्राइ करते हैं यहाँ पे आब लोगो को रखते हैं और इस ओटो रन को ओपन करके फाइल नेम एक ही जगा अब भी करते हैं और सेव करते हैं pen drive को एक बार फिर फोर्मेट करते हैं ताकि लोगो सेट हो सके अब इन दोनों फाइल्स को कॉपी करके pen drive में पेस्ट करते हैं और pen drive को शेयर और सबस्क्राइब करें और साथी साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि एगले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल से जल मिले